नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास 11th के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होने वाले हैं 25 MCQs होंगे और चैप्टर का नाम है Kinetic theory of gases. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया gas which generally satisfy strictly satisfy all basic postulates of kinetic theory of gas. देखिए आपको बताना है ऐसी गैस जो सारे के सारे जितने भी पोस्टुलेट्स होते हैं Kinetic theory of gas के उसको सेटिस्फाई करती है, तो ऐसी गैस को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं आइडियल गैस, या इसका एक और नाम है याद रखिएगा, इसको परफेक्ट गैस भी कहा जाता है। ठीक है, दोनों गैस में अगर आए तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 में कहा गया at at any gas at dash pressure and dash temperature can be considered to be an ideal gas. तो देखिए आइडियल गैस कब कंसीडर करी जाएगी आपको यहाँ पर बताना है इस क्वेश्चन में। तो देखिए कोई भी रियल गैस है और मतलब कोई भी गैस है, इसका मतलब कोई भी रियल गैस है और वो आइडियल गैस तब कही जाती है जब प्रेशर क्या होता है, तो याद रखिएगा प्रेशर जब लो होता है और टेम्परेचर क्या होता है, हाई होता है। तो याद रखिएगा कि लो टेम्प-, लो प्रेशर और हाई टेम्परेचर पे जो रियल गैस होती है वो बिहेव करती है किसकी तरह से, आइडियल गैस की तरह वो बिहेव करती है। ठीक है, तो यहाँ पर पहले में आ जाएगा लो और दूसरे में आ जाएगा हाई, तो लो और high will be the correct answer, that is option number B. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 है, इसमें देखिए क्या कहा गया है। क्वेश्चन नंबर 3 में कहा गया Avogadro number is the number of carbon atoms contain in how many grams of carbon 12। तो देखिए कार्बन 12 आइसोटोप के कितने ग्राम में आपको बताना है जो number of atoms carbon atoms होते हैं उसको एवोगैड्रो नंबर कहते हैं। तो याद रखिएगा एवोगैड्रो नंबर होता है 12 ग्राम ऑफ कार्बन 12 में जितने नंबर ऑफ कार्बन एटम्स होंगे उसको एवोगैड्रो नंबर कहा जाएगा। तो यहाँ पर 12 gram will be the correct answer. Question number fourth पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में कहा गया बॉयल्स लॉ। देखिए बॉयल्स लॉ के बारे में पूछा गया है कि बॉयल्स लॉ क्या होता है। तो Boyle's law states that volume of given amount of gas varies inversely as its dash. अब देखिए बॉयल्स लॉ क्या कहता है, तो बॉयल्स लॉ कहता है पीवी बराबर कांस्टेंट। ठीक है, पीवी बराबर क्या होता है, कांस्टेंट होता है। ये पी प्रेशर है और वी क्या है, वॉल्यूम है। तो इसको अगर आप देखेंगे तो ऐसे लिख सकते हैं P is inversely proportional to volume. और ये चीज फॉलो कब होती है, तो टेम्परेचर क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। टेम्परेचर जब कांस्टेंट होता है तो ये चीज फॉलो होती है बॉयल्स लॉ में। तो Boyle's law volume is inversely proportional to क्या हो जाएगा, प्रेशर। और क्या कांस्टेंट होना चाहिए, टेम्परेचर। तो पहले हम प्रेशर आ जाएगा, टेम्परेचर, तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखेंगे। फिफ्थ में कहा गया चार्ल्स लॉ स्टेट्स that. अब देखिए अभी बॉयल्स लॉ के बारे में बात करी, अब चार्ल्स लॉ के बारे में बात करते हैं। तो चार्ल्स लॉ में कहा, क्या कहा गया कि volume of given mass of gas varies directly as its dash provided that pressure of gas is constant. तो देखिए चार्ल्स लॉ क्या कहता है, तो इससे याद रखिएगा सीवीटी से याद रखिएगा, चार्ल्स हो गए और ये हो गया volume is directly proportional to temperature. ठीक है, वॉल्यूम टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और कांस्टेंट क्या रहता है, तो प्रेशर जो होता है वो कांस्टेंट होता है। ठीक है, तो यहाँ पर बोला गया है कि जो वॉल्यूम है of given mass directly मतलब वेरी कर रहा है किसके साथ में, टेम्परेचर, एब्सोल्यूट टेम्परेचर के साथ में। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहा गया Graham law of diffusion states that rate of diffusion of gases varies inversely as the square root of their dash. देखिए ग्राहम का जो लॉ ऑफ डिफ्यूजन है वो क्या कहता है कि जो रेट ऑफ डिफ्यूजन होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है? तो याद रखिएगा इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डेंसिटी होता है। किसके? डेंसिटी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में कहा गया मोनोएटॉमिक गैस। अब मोनोएटॉमिक गैस जैसे आप हीलियम देखेंगे, नियॉन देखेंगे, आर्गन देखेंगे, इनके बारे में बताना है कि इनकी जो डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है वो क्या होती है। तो इनकी डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है थ्री। ठीक है, तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा, दैट इज थ्री। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में डायटोमिक गैस दिया गया। डायटोमिक गैस जैसे हाइड्रोजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, देख सकते हैं आप लोग दो एटम है, ऑक्सीजन हो गया। ठीक है, अब एक बात यहाँ पर याद रखिएगा, मीडियम टेम्परेचर बोला गया, तो मीडियम टेम्परेचर में जो डायटोमिक गैस होती है उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी होती है ये पूछा गया है, तो ये होती है फाइव। कितनी होती है? फाइव होती है। इसके बाद देखिए वही सेम क्वेश्चन दे दिया गया है, लेकिन यहाँ पर एक डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? हाई टेम्परेचर दिया गया, एट यहाँ पे मीडियम नहीं होगा, एट हाई टेम्परेचर होगा। तो हाई टेम्परेचर पूछा गया, अब हाई टेम्परेचर में आपको बताना है कोई डायटोमिक गैस है तो उसका डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है, तो उसका डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होगा ये आपको यहाँ पर बताना है। तो ये होता है सेवन। ठीक है, तो थ्री फाइव सेवन याद रखिएगा, तीनों इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पे आते हैं, next question, question number tenth है। टेंथ में कहा गया mean free path means path of molecule gas which is directly, देखिए यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत है, इसको हम सही कर देते हैं पहले। देखिए यहाँ पर सिंपल सा काम करना है, विच वेरीज डायरेक्टली होना चाहिए, यहाँ पर वेयर इज नहीं होना चाहिए, वेरीज होना चाहिए। ठीक है, which varies directly as dash. तो देखिए डायरेक्ट वेरिएशन होता है मीन फ्री पाथ का, किसके साथ में पूछा गया है कि मतलब जो मीन फ्री पाथ होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है और इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके होता है, ये मेनली आपको यहाँ पर बताना है। तो जो mean path, mean free path जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के, ठीक है, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके होता है, प्रेशर के। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर टेम्परेचर आ जाएगा और यहाँ पर आप देखेंगे तो प्रेशर आ जाएगा गैस का। ठीक है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है। इसमें देखिए क्या कहा गया, kinetic energy for molecule per degree of freedom of gas is independent of nature of gas. तो देखिए बिल्कुल सिंपल सी बात है कि जो काइनेटिक एनर्जी होती है फॉर मॉलिक्यूल, मतलब किसी भी मॉलिक्यूल, गैस का कोई भी मॉलिक्यूल है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी जो होगी पर डिग्री ऑफ फ्रीडम वो नेचर ऑफ गैस पे डिपेंड नहीं करती है। ठीक है, किस पे डिपेंड करती है, तो टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन जो दिया गया बिल्कुल सही है, तो इसमें ए ऑप्शन सही हो जाएगा। Which of the following is correct, तो बताना है कौन सा इसमें ऑप्शन करेक्ट है। Hydrogen is an ideal gas, तो हाइड्रोजन को हम लोग बिल्कुल परफेक्टली आइडियल तो नहीं मान सकते, लेकिन आइडियल मान सकते हैं एक तरीके से, तो इसमें ए ऑप्शन सही है। ऑक्सीजन को आइडियल नहीं मानते, एयर को आइडियल नहीं मानते, नन ऑफ द अबव भी गलत होगा। तो हाइड्रोजन जो है वो सबसे ज्यादा करीब होती है आइडियल गैस के।
नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 13 में कहा गया in an equation PV is equal to RT, V stands for volume of. देखिए PV is equal to RT अगर लिखा हुआ है तो PV is equal to होता है RT, NRT होता है, RT होता है, तो इसमें V जो है वो क्या है, तो V होता है volume of 1 mole of gas. तो 1 मोल ऑफ गैस का जो वॉल्यूम होता है वो आपका यहाँ पर V है। नेक्स्ट पे आते हैं internal energy of a gram molecule of an ideal gas depends on. तो देखिए जो इंटरनल एनर्जी होती है वो किसका फंक्शन होती है, तो इंटरनल एनर्जी याद रखिएगा केवल और केवल टेम्परेचर का फंक्शन होती है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट में कहा गया under what condition, under which of the following condition is law PVRT obeyed most closely by real gas. तो देखिए सिंपल चीज पूछी गई, ये जो आपको PV is equal to NRT होता है ये किसमें फॉलो होता है, तो ये फॉलो होता है आइडियल गैस के लिए। अब मेनली आपसे पूछा जा रहा है कि रियल गैस जो है वो आइडियल गैस की तरह बिहेव कब करती है, कैसे करती है, ठीक है। तो प्रेशर और टेम्परेचर का आपको बताना है क्या होता है। तो देखिए ये चीज याद रखिएगा कि जो रियल गैस है वो PV is equal to RT follow तब करेगी जब प्रेशर लो होगा और टेम्परेचर क्या होगा, यहाँ पर आपको बताना है प्रेशर लो होगा और टेम्परेचर क्या होगा, हाई होगा, ठीक है। तो लो प्रेशर और हाई टेम्परेचर पे ऐसा, ठीक है। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा, तो इसमें आंसर हो जाएगा low pressure and high temperature. तो लो प्रेशर होना चाहिए और टेम्परेचर क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं इक्विलिब्रियम द टोटल एनर्जी। अब देखिए इक्विलिब्रियम की बात करी गई है, जो टोटल एनर्जी होती है is equally distributed in all possible energy modes having energy equal to one by two K T, ठीक है। ये के बी स्मॉल होगा यहाँ पे। तो देखिए जो एनर्जी होती है वो क्या होती है, हाफ के टी के बराबर होती है, पर डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करी गई है। अब ये आपको बताना है ये जो है ये कौन सा लॉ कहलाता है, तो this is called law of equipartition of energy. तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो है वो सही है। तो ये जो डेफिनेशन दी गई है वो किसकी है, law of equipartition of energy की ये डेफिनेशन है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया, क्वेश्चन नंबर 17 है, root mean square velocity of gas is. देखिए रूट मीन स्क्वायर जो वेलोसिटी होती है वो किस पे डिपेंड करती है ये आपको बताना है मेनली यहाँ पर। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर पहला दिया गया है, दूसरा इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर दिया है, तीसरा दिया है directly proportional to molecular weight. देखिए जो root mean square V R M S जो होता है आपको पता होगा वी आर एम एस का फॉर्मूला क्या होता है, under root of three R T upon M होता है, जहां पर एम मोलर मास होता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी है वी आर एम एस वो अंडर रूट ऑफ टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल है, टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल नहीं है। तो वी आर एम एस जो होता है याद रखिएगा directly proportional to under root of temperature होता है। तो यहाँ पर कोई भी इसमें ऑप्शन ऐसा दिख नहीं रहा है, तो इसमें none of the above will be the correct answer. Next पे आते हैं, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 18 है। इसमें कहा गया the temperature of gas is increase to 9 times. देखिए टेम्परेचर मान लीजिए इनिशियल टेम्परेचर टी वन जो था वो टी था और टी टू कितना कर दिया है, 90 बराबर कर दिया है। आपको बताना क्या है, the ratio of new R M S velocity to the old one, मतलब आपको बताना है V two upon V one की वैल्यू आपको बतानी है, new R M S upon old one, ठीक है। तो V2 का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो ये किस पे डिपेंड करेगा, तो अंडर रूट ऑफ T2 पे डिपेंड करेगा, और ये किस पे डिपेंड करेगा, T1 पे डिपेंड करेगा। तो अंडर रूट ऑफ T2 की जगह क्या लिख देंगे, 9T आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे T आ जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री इज टू वन। तो three is to one is the correct answer, that is option number C. Question number nineteen पे आते हैं। नाइनटीन्थ क्वेश्चन में देखिए क्या कहा गया। नाइनटीन्थ क्वेश्चन कह रहा है the perfect gas equation for 4 gram of hydrogen gas is dash. तो देखिए आपको पता है पीवी का फॉर्मूला क्या होता है, पीवी फॉर्मूला होता है nRT। यहाँ पर एन क्या होता है, नंबर ऑफ मोल्स होता है, फॉर्मूला हो जाएगा mass upon molecular mass into R into T, ठीक है, और ये इधर लिख दीजिए पीवी। अब देखिए PV is equal to mass क्या है, मास आपके पास है 4, मोलर मास कितना होगा, तो हाइड्रोजन गैस है H2 होगा, H2 का हो जाएगा 2, ठीक है, तो 4 upon two into R into T, और 4 अपॉन टू क्या हो जाएगा, टू आर टी हो जाएगा, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या बन गया, PV is equal to two R T बन गया, तो इसमें बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट पे आते हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन में कहा गया when the temperature of gas in a metal box is increased from 27 degree Celsius to 87 degree Celsius, the initial pressure is ये changes to। अब देखिए आपको कहा गया है कि जो इनिशियल प्रेशर है वो कितना है, P1 की वैल्यू दी गई है 2 एटमॉस्फेयर, ठीक है। आपसे P2 पूछा गया है क्वेश्चन में, ठीक है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लीजिए, P2 पूछा गया है। टेम्परेचर इनिशियल दिया गया, मतलब T1 की वैल्यू आपको दे दी गई 27 डिग्री सेल्सियस। अब 27 डिग्री सेल्सियस है तो याद रखिएगा एब्सोल्यूट टेम्परेचर को हमेशा केल्विन में रखते हैं, तो 27 प्लस 273 करेंगे तो 300 केल्विन आ जाएगा T1 की वैल्यू। सिमिलरली T2 जब आप निकालेंगे तो T2 कितना हो जाएगा, तो 87 प्लस 273 हो जाएगा, ठीक है। 87 प्लस क्या हो जाएगा, 273 हो जाएगा, इसको आप जोड़ दीजिएगा तो इसका 360 आंसर आ जाएगा, 360 केल्विन आ जाएगा। आपसे P2 पूछा गया था तो देखिए आपको पता होगा PV is equal to nRT होता है ना, इसका मतलब जो प्रेशर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर है, तो हम क्या कह सकते हैं, pressure is directly proportional to temperature. तो यहाँ से क्या मिल जाएगा, यहाँ से मिल जाएगा P1 upon P2 is equal to T1 upon T2। अब वैल्यूज जो दी गई हैं सारी पुट कर लीजिए, तो यहाँ हो जाएगा 2, और P2 निकालना है तो इसके P2 आप रख दीजिए, is equal to T1 upon T2 है, तो T1 कितना है 300 है, T2 कितना है 360 है। इसको आप पुट करेंगे तो 5 से इसको आप कट भी कर सकते हैं, तो 15 से कट जाएगा, इधर 1 आ जाएगा। तो P2 की जो वैल्यू आ रही है, P2 की वैल्यू क्या आ जाएगी, तो 36 अपॉन, ठीक है, 15 आ जाएगी। 36 अपॉन 15 कर लीजिएगा तो ये 2.4 ATM आपका आंसर हो जाएगा। तो 2.4 ATM means option number C जो है वो इसमें बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 है, इसमें कहा गया two gases A and B have same temperature and same pressure and same volume are mixed. देखिए जो ए और बी गैसेस हैं उसका प्रेशर भी सेम है, टेम्परेचर भी सेम है और वॉल्यूम भी सेम है। If the mixture is at the same temperature and volume occupies a volume V, the pressure of the mixture is. देखिए आपको प्रेशर बताना है कि जो मिक्सचर है उसका प्रेशर क्या होगा।
ठीक है, मिक्सचर का प्रेशर पूछा गया, याद रखिएगा। मिक्सचर में टेम्परेचर और वॉल्यूम वही है जो ए और बी का था। तो देखिए आपको पता है जो नंबर ऑफ मोल्स होंगे वो मिक्सचर के वो बराबर हो जाएंगे number of moles of A plus number of moles of B. ठीक है, अब नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला क्या होता है, तो आपको पता है P V is equal to क्या होता है, एन आर टी होता है। यहाँ से आप अगर एन निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, P V upon R T आ जाएगा। अब आप क्या करिए, यहाँ पर रख दीजिए, तो एन की जगह आप रखेंगे तो ये हो जाएगा पी इंटू प्रेशर, तो पी डैश मान लीजिए क्योंकि प्रेशर ही बताना है मिक्सचर का, वो अलग है। वॉल्यूम तो सेम है तो वी सेम होगा, आर भी सेम होगा, टी भी सेम होगा, is equal to N A. अब एन ए मतलब पहले वाले का नंबर ऑफ, अ, मोल्स बताने हैं, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पी वी, ठीक है, अपॉन आर टी हो जाएगा। और सेकंड वाले में भी प्रेशर वॉल्यूम टेम्परेचर सेम था तो इसमें भी आ जाएगा P V upon R T आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए V V V R R R या आर टी आर टी सारे के सारे कट गए, तो क्या आ गया P plus P two V है, टू पी आ गया। तो जो मिक्सचर का प्रेशर आया पी डैश वो किसके बराबर आ गया, टू पी के। तो यहाँ पर ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड कह रहा है if the intermolecular forces vanish away. अब देखिए इंटरमोलिकुलर फोर्सेस वैनिश खत्म हो गए, volume occupied by the molecules contained 4.5 gram of water. तो देखिए मास दिया गया है 4500 ग्राम, याद रखिएगा मास को ग्राम में रखते हैं, और वाटर है तो इसका मोलर मास कितना हो जाएगा, तो इसका मोलर मास हो जाएगा 80 ग्राम पर मोल हो जाएगा। ठीक, अब स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर की बात हो रही है तो स्टैंडर्ड टेम्परेचर कितना होता है, तो टेम्परेचर होता है 273 केल्विन, और प्रेशर की बात अगर करेंगे तो ये होता है टेन टू की पावर फाइव पास्कल। ठीक है, बताना क्या है आपको, द वॉल्यूम ऑक्यूपाइड, आपको वॉल्यूम निकालना है, वॉल्यूम क्या होगा। ठीक है, तो आप फॉर्मूला रख दीजिए P V is equal to N R T, आप फॉर्मूला रख दीजिए। ठीक है, पी कितना है, प्रेशर आपको पता है टेन टू की पावर फाइव है, वॉल्यूम आपको निकालना है, नंबर ऑफ मोल्स में आप रख देंगे मास अपॉन मोलर मास, तो मास कितना था 4500 था, अपॉन मोलर मास कितना था 8 था। अब यहाँ पर जो आर रखेंगे वो इंपॉर्टेंट है कि आर क्या रखेंगे, तो आर की जगह आप रख देंगे 8.314। ठीक है, आर क्या क्या रख दीजिए 8.314 रख दीजिए, मल्टीप्लाइड बाय टेम्परेचर रख दीजिए। PV is equal to N R T रखा आपने, टेम्परेचर भी आपको दिया गया था 273, तो यहाँ 273 भी आप रख सकते हैं। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो जो वॉल्यूम आ जाएगा, इसको सॉल्व करने पे जो वॉल्यूम आएगा ये अप्रॉक्सीमेटली आएगा 5.66 मीटर क्यूब। सॉल्व कर लीजिएगा तो यहाँ पर ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 में कहा गया according to kinetic theory of gas, तो केटीओजी के हिसाब से जो प्रेशर एक्सर्ट होता है गैस, जो प्रेशर एक्सर्ट करती है वॉल्स पे, वो किस पे, वो उसको उसका मेजरमेंट कैसे होता है। जैसे मान लीजिए ये आपके पास एक क्यूबॉइडल जगह है, अब यहाँ पर बहुत सारी गैसेज होंगी, अब ये क्या कर रही होंगी, जब टकरा रही होंगी इस वॉल से तो क्या कर रही होंगी, प्रेशर एक्सर्ट कर रही होंगी। तो प्रेशर निकालते कैसे हैं, तो इसको जो प्रेशर होता है जो गैस एक्सर्ट करती है वो निकलता है by finding out the rate of change of momentum imparted to the wall per unit area. तो यहाँ पर ए ऑप्शन जो है बिल्कुल सही होगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ में कहा गया the mean kinetic energy of one mole of gas per degree of freedom is. तो देखिए पर डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करी गई और मीन काइनेटिक एनर्जी निकालनी है तो ये क्या हो जाएगी, one upon two R T होगी। याद रखिएगा इसमें one upon two R T will be the correct answer. Next पे आते हैं, next question, question number twenty fifth है, हमारा आज का आखिरी सवाल है। इसमें कहा गया root mean square velocity of a gas molecule of mass m at given temperature is proportional to dash. अब देखिए यहाँ पर मास के प्रोपोर्शनल पूछा गया है कि मास पे कैसे डिपेंड करती है, तो आपको पता है वी आर एम एस का फॉर्मूला क्या होता है। वी आर एम एस का फॉर्मूला होता है under root of three R T upon molar mass, ठीक है। अब इसको कैपिटल एम लिखते हैं, कैपिटल एम का मतलब मास नहीं होता, मोलर मास होता है। अब नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला आपको पता होगा, मास अपॉन मोलर मास होता है, ठीक है। तो आप यहाँ से मोलर मास का जब आप फॉर्मूला निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा mass upon number of moles, तो ये हो जाएगा under root of three R T और मोलर मास की जगह आप क्या रख देंगे, mass upon number of moles, number of moles ऊपर पहुंच गया, मास नीचे आ गया। इसका मतलब वी आर एम एस जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके है, अंडर रूट ऑफ एम के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हुआ, तो एम की power minus one by two के हुआ। तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। तो इस तरीके से 25 क्वेश्चंस थे जो हम लोग ने डिस्कस किए और कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट थे। इसके अलावा जितने भी एमसीक्यूज हैं वो पहले से ही प्लेलिस्ट में लगा दिए गए हैं, तो उसको आप लोग जाके देख सकते हैं और अपना रिवीजन इस चैप्टर का और बाकी फिजिक्स के चैप्टर्स का आप आसानी से कर सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।